नमस्कार फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है। Friends, All India Bank Retirees Federation ने Honorable Finance minister को एक लेटर लिख के जो senior citizen के एक्सपेक्टेशन हैं आने वाले बजट, Union Budget 23-24 में, उससे क्या उम्मीदें रखती हैं उस बारे में सजेशन दिया है। और उसका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है मैं केवल आपको उतना ही बताता हूं। We offer the following suggestion for your consideration with the request that they may be considered favorably in the forthcoming Union Budget. पहला, increase in exemption limit from 50,000 to 1 lakh for interest income on bank deposits for senior citizen. जो senior citizen को डिपॉजिट पे 50,000 तक का Exemption मिलता है उसको बढ़ाकर 1 लाख करने के लिए रिक्वेस्ट किया गया है। Second, exemption limit for income tax to be increased from present 5 lakhs rupees to 10 lakhs for senior citizen. जो इनकम स्लैब की लिमिट है वो 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख कर दिया जाए senior citizen के लिए। Third, extending Ayushman Bharat scheme to all senior citizen. जो Ayushman Bharat scheme health scheme की चल रही है, मेडिकल इंश्योरेंस की, वो सारे रिटायर्ड लोगों को, senior citizen को ये फैसिलिटी मिलनी चाहिए, उनके दायरे में उनको भी कवर करने के लिए रिक्वेस्ट किया गया है। नेक्स्ट है reduction GST rates on health insurance premium payable by retirees. जो हेल्थ इंश्योरेंस में, मेडिकल इंश्योरेंस के समय जो प्रीमियम 18% का देना पड़ता है, इस स्लैब को रिड्यूस करने के लिए रिक्वेस्ट किया गया है ताकि जो बर्डन आता है रिटायरीज पे या पेंशनर पे वो ना आने पाए। सिक्स लास्ट है restoration of concession on railway tickets on senior citizen. जैसा कि पहले senior citizen को रेलवे में कंसेशन मिलता था, लेकिन बाद में ये हटा दिया गया। ये रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि रेलवे में senior citizen को डिस्काउंट या कंसेशन मिलता था वो उसको कंटिन्यू करें। AIBRF ने अपने सजेशन दिए हैं, लेकिन Honorable Finance minister इसको कहाँ तक, किस हद तक इसको एक्सेप्ट करती हैं, ये सबसे बड़ा मुद्दा है। क्योंकि सरकार के पास हम डोर तो नाक करते हैं, लेकिन सरकार कुछ नहीं सुनती है। और रिटायरीज और ख़ास कर से bank Retirees के बारे में तो वो एकदम अपने कान में एकदम ध्यान ही नहीं देती है। थैंक यू फ्रेंड्स, नमस्कार।